ये वीडियो हम लोग दोनों लैंग्वेजेस में करेंगे। फर्स्ट हम लोग हिंदी में बात करेंगे, त्याच्यानंतर आपण मराठीत बोलूया। इस वीडियो का टॉपिक है final year exam news. Supreme court के डिसीजन के बाद महाराष्ट्र गवर्नमेंट को फाइनल ईयर के एग्ज़ाम लेना कंपलसरी हो चुका है, इसलिए अभी क्वेश्चन है फाइनल ईयर के theory exam कब होंगे, फाइनल ईयर के practical exam कब होंगे और फाइनल ईयर के रिजल्ट कब आएगा और final year exam कैसे मैनर में ली जाएगी, यानी ऑनलाइन ली जाएगी, ऑफलाइन ली जाएगी या फिजिकल ली जाएगी। इस वीडियो में हम लोग सारे क्वेश्चन को आंसर करेंगे। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, फाइनल ईयर के theory exam कब हो गए? उसका आंसर है फाइनल ईयर के theory exam हो गए first week of October. First week of October से अपने theory exam स्टार्ट हो गए और फाइनल ईयर का रिजल्ट आएगा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक। महाराष्ट्र गवर्नमेंट यूजीसी को रिक्वेस्ट करेगी कि उनको एक्सटेंशन चाहिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक सारे रिजल्ट लगाने के लिए। महाराष्ट्र में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है उन सारी यूनिवर्सिटीज़ को पेपर कंडक्ट करने और अपना अपना रिजल्ट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के पहले लगाना है, यह डिसीज़न होने वाला है। और सेकंड क्वेश्चन है, फाइनल ईयर का रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा? जैसे मैंने अभी बताया थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के पहले फाइनल ईयर का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइनल ईयर के प्रैक्टिकल और वाइवास कब भी हो गए? इसका आंसर है फाइनल ईयर के प्रैक्टिकल और वाइवास फिफ्टीन सितंबर से लेके थर्टी सितंबर के बीच में कंडक्ट हो गए। ये प्रैक्टिकल्स और वाइवा ऑनलाइन कंडक्ट हो गए। आपके कॉलेज आपके प्रैक्टिकल्स और वाइवा ऑनलाइन लेंगे, फेस टू फेस इंटरव्यू जैसा होगा, फिर ऑनलाइन आपको पूछा जाएगा, फिर आप ऑनलाइन घर बैठे ही उनको आंसर करोगे। तो इस तरह से आपका वाइवा होगा फिफ्टीन सितंबर से लेके थर्टी सितंबर तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइनल ईयर के एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा? इसका पैटर्न ऐसा है कि एक घंटे की ऑनलाइन एग्ज़ाम होगी, आपको घर बैठे एग्ज़ाम देनी होगी, आपको अपने मोबाइल पे लैपटॉप पे एग्ज़ाम देनी होगी। इस एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आएंगे टोटल सिक्सटी, उसमें से फिफ्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होगा और ये क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड होगा, यानी उसका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे या फिर न्यूमेरिकल क्वेश्चन रहेगा, यानी और आपको टाइम मिलेगा सिर्फ एक घंटा। इसी एक घंटे में आपको बिना कॉपी किए एग्ज़ाम देनी है और सिर्फ एक घंटे में फिफ्टी मार्क्स की एग्ज़ाम होगी एक पेपर के लिए। जैसे ही आपके चार पेपर या पाँच पेपर हो सकते हैं और हर एक पेपर के बीच गैप होगा दो दिन का। फायनल इयरची लेखी परीक्षा कधी घेणार? त्याचं उत्तर असं आहे की पहिला आठवडा ऑक्टोबरचा, सप्टेंबरचा पूर्ण महिना हा तुम्हाला तुमच्या अभ्यासाला दिला जाईल आणि फर्स्ट वीक ऑफ ऑक्टोबरमध्ये तुमची परीक्षा ही ऑनलाईन पद्धतीने घेतली जाणार. फायनल इयरची practical exam कधी होणार? तर फायनल इयरची practical exam होणार आहे पंधरा सप्टेंबर ते तीस सप्टेंबर या दरम्यान. ही परीक्षा पूर्णपणे ऑनलाईन असणार. तुमचं कॉलेज तुमची ही परीक्षा घेणार, वायवा घेणार बेसिकली, म्हणजे कॉलेज तुम्हाला व्हिडिओ कॉल करतील, व्हिडिओ कॉलवर तुम्हाला काही प्रश्न विचारतील, आणि त्याचं उत्तर तुम्ही ऑनलाईनच व्हिडिओ कॉल दरम्यान द्यायचं आहे. तर तशी तुमची वायवा घेतली जाणार. फायनल इयर परीक्षेचं पॅटर्न कसं असणार? फायनल इयर परीक्षेचं पॅटर्न असं आहे की एक तासाची ही परीक्षा असणार. त्याच्यामध्ये तुम्हाला साठ क्वेश्चन दिले असणार. त्याच्यापैकी तुम्हाला पन्नास क्वेश्चन सोडवायचे आहे आणि त्या पन्नास क्वेश्चनचे मार्क आहे पन्नास मार्क, म्हणजे एक क्वेश्चन आहे एक मार्काचा. आणि हे question M C Q base आहे, म्हणजे मल्टिपल चॉईस क्वेश्चन आहे, म्हणजे चार त्याचे उत्तर असणार, त्याच्यातलं एक उत्तर तुम्हाला सिलेक्ट करायचं आहे. किंवा याच्यातले काही प्रश्न असंही असू शकतात की न्यूमेरिकलवाले आहे, म्हणजे त्याच्यातले गणित असेल त्याचा आन्सर तुम्हाला तिथे टाईप करून लिहायचं आहे. आणि ही परीक्षेचा काळ असणार एक तासाची आणि असे तुमचे चार किंवा पाच पेपर असू शकतात आणि दोन पेपराच्या मध्ये गॅप असेल दोन दिवसाचा, म्हणजे आज तुमची एक पेपर झाला तर दोन दिवसांनी दुसरा पेपर असू शकतो. फायनल इयरचा रिझल्ट कधी लागणार? फायनल इयरचा रिझल्ट लागणार आहे एकतीस ऑक्टोबरपर्यंत. महाराष्ट्र गव्हर्नमेंट यू जी सीकडे विनंती करणार आहे की आम्हाला तारीख वाढवून द्या, एकतीस ऑक्टोबरपर्यंत आम्ही सगळे रिझल्ट लावू. ही मागणी महाराष्ट्र सरकार यू जी सीकडे करणार आहे. यू जी सी त्याला अप्रुव्हल देणार. मग महाराष्ट्रातल्या सर्व युनिव्हर्सिटी आपला निकाल एकतीस ऑक्टोबरच्या आधी लावण्याचा प्रयत्न करतील. फायनल डिसिजन हेच आहे, तुमची परीक्षा ही घरी बसून ऑनलाईन घेतली जाणार आहे. ही परीक्षा पन्नास मार्काची असेल, ती मल्टिपल चॉईस क्वेश्चन असेल आणि ती पन्नास मार्काची असेल. एक तास त्याचा टाईम आहे. तर पोरांनो अभ्यासाला लागा, अजून तुमच्याकडे जवळपास एक महिना आहे. अभ्यास चांगला करा, आपलं यश चांगलं मिळवा आणि देशाचं नाव उंच करा. व्हिडिओला अजून लाईक नसेल केलं तर प्लीज लाईक करा आणि चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि आम्हाला जरूर सांगा की तुम्हाला ही माहिती कशी वाटली.